बॉक्स ऑफिस के लिए नया साल अच्छा साबित हो रहा है। देश के दो बड़े सुपरस्टार शाहरुख खान और प्रभास की फिल्में इन दिनों टिकट खिड़की पर शानदार प्रदर्शन कर रही है। एक्शन फिल्म सालार ने अब तक कई रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं। वहीं डंकी आम जनता के दिलों को जीतने में सफल रही है। इसके अलावा बीते साल एक दिसंबर को रिलीज हुई फिल्म एनिमल अब तक सिनेमा घरों में दर्शकों का मनोरंजन कर रही है। तो चलिए जानते हैं कि कौन सी फिल्म ने बीते रविवार को कैसा प्रदर्शन किया। सबसे पहले प्रभास की फिल्म सालार की बात करें तो आपको बता दें कि प्रभास ने सालार से दमदार वापसी की है। फिल्म में पृथ्वीराज सुकुमारन ने भी अहम भूमिका निभाई है। दो दोस्तों के इर्द गिर्द बुनी गई ये कहानी लोगों को काफी पसंद आ रही है। यही वजह है कि टिकट खिड़की पर फिल्म ने शानदार कलेक्शन किया है। पहले हफ्ते में फिल्म ने सभी भाषाओं को मिलाकर कुल 308 करोड़ का कलेक्शन किया था। वहीं दूसरे हफ्ते में फिल्म ने 70.1 करोड़ का बिजनेस किया। ताजा आंकड़ों के मुताबिक फिल्म ने तीसरे रविवार को एक बार फिर से उछाल लेते हुए 5 करोड़ 75 लाख बटोरे हैं। अब फिल्म की कुल कमाई तीन सौ बानवे दशमलव चौरानवे करोड़ पहुंच गई है। माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में ये फिल्म घरेलू बॉक्स ऑफिस पर 400 करोड़ का आंकड़ा पार कर लेगी। वहीं शाहरुख खान की फिल्म की बात करें तो शाहरुख खान के लिए साल 2023 काफी शानदार रहा। बीते साल उनकी तीनों फिल्में अपना जादू चलाने में कहीं ना कहीं कामयाब रही। जनवरी में आई पठान बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इसके बाद रिलीज हुई फिल्म जवान उससे भी बड़ी हिट साबित हुई। अब डंकी टिकट खिड़की पर अपना जलवा दिखा रही है। 18वें दिन फिल्म ने 4 करोड़ 25 लाख का कलेक्शन किया। इसके साथ ही फिल्म की कुल कमाई दो सौ सोलह दशमलव संतावन करोड़ हो गई है। साथ ही अब हम बात करेंगे रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल की। संदीप रेड्डी वांगा के निर्देशन में बनी फिल्म एनिमल बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई है। पिता पुत्र के रिश्तों पर आधारित इस फिल्म की कहानी ने दर्शकों के दिलों को छू लिया है। यही वजह है कि इसे देखने के लिए लोग अब भी सिनेमा घरों का रुख कर रहे हैं। अड़तीसवें दिन फिल्म ने 45 लाख का कारोबार किया। अब फिल्म की कुल कमाई पाँच सौ पचास दशमलव बावन करोड़ हो गई है। एक बार फिर से बता दें कि बॉक्स ऑफिस के लिए नया साल अच्छा साबित हो रहा है। देश के दो बड़े सुपरस्टार शाहरुख खान और प्रभास की फिल्में इन दिनों टिकट खिड़की पर शानदार प्रदर्शन कर रही है। एक्शन फिल्म सालार ने अब तक कई रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं, तो वहीं शाहरुख खान की फिल्म डंकी आम जनता के दिलों को जीतने में सफल रही है। इसके अलावा बीते साल एक दिसंबर को रिलीज हुई रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल अब तक सिनेमा घरों में दर्शकों का मनोरंजन कर रही है।